हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो ये सैटरडे की शाम के टाइम का ब्लॉग है। बच्चे बहुत जिद कर रहे थे कि बर्गर मंगा दो मम्मा, बर्गर मंगा दो। तो फिर डैडी इनके जाकर बर्गर लेकर आए थे। पास में ही एक रेस्टोरेंट है, उससे मंगाया था। तो मैं दिखा रही थी यहाँ पर बहुत ही अच्छा और क्वालिटी वाइज भी बहुत टेस्टी होता है ये बर्गर। तो बर्गर है और वो है फ्रेंच फ्राइज़। बच्चों ने फ्रेंच फ्राइज़ मंगाए थे। तो ये दोनों दोनों बच्चों के लिए मैं इतना नहीं खाती हूँ ये सब चीज़ें। मतलब मुझे इसके फ्रेंच फ्राइज़ फ्रेंच फ्राइज़ बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बहुत मतलब यम्मी लगते हैं, टेस्टी, बहुत बेहतरीन वाले मतलब। तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं इसको खाऊंगी यहाँ पर, ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। और ये बच्चे ना मेरे बर्गर खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, कई दिन से कह रहे थे, तो फिर सोचा कि चलो मंगा लेते हैं। सैटरडे है, सैटरडे था तो लेकर आए थे पास से ही रेस्टोरेंट से, ज़ीरो डिग्री के नाम से है, तो वहाँ से मंगा लाए थे। जो देहरादून से है वो इस रेस्टोरेंट को जानता होगा। इसका खाना सचमुच में बहुत अच्छा है और क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों ही बहुत अच्छी है। हाँ, थोड़ा सा महंगा है, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, पर मैं वेट नहीं कर पाई फ्रेंच फ्राइज़ को देखकर, तो मैंने खा लिया। मतलब मुझसे वेट नहीं हुआ। <laughs> मुझे बहुत पसंद है इसकी फ्रेंच फ्राइज़ ना। तो पहले मैं बच्चों को खिला दूँगी उसके बाद। और ये मैं संडे के दिन मिल रही हूँ आपको अब सीधे सैटरडे को, रात को मैं ज़्यादा कुछ ब्लॉग कर नहीं पाई। तो संडे को ना सारा काम बहुत लेट हो जाता है, बच्चों के बाल, मतलब मैं बेटी के बाल वगैरह धोती हूँ, और उस दिन मौसम इतना ज़्यादा ख़राब था ना कि जिसका कोई जवाब ही नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा ठंड हो रही थी। तो जब मैंने इसके बाल वाल धोए ना, तो ये मुझसे बातें करती जा रही थी, परेशान कर रही थी ये मुझे कि मैं मना कर रही थी ये मत करो वो मत करो, डांट रही थी, पता नहीं किस बात पर बा, बात चल रही थी। तो इसके बाल खुले हुए हैं अभी ना, तो अभी इसके बालों को मैं मतलब सूख तो चुके हैं, अभी तेल वेल नहीं डाला इसके, धोते ही इसके तेल वेल डाल देती हूँ ताकि वो हो। कई बार मैंने इसको कहा भी है। तो शाम जितने भी मेरे कपड़े धुले हुए थे जो सूख गए थे एक दिन पहले के सूखे हुए कपड़े सारे तय लगा दिए, अलमारी में अच्छे से रख दिए। और अभी जो है सीधे शाम को, शाम के सात सात साढ़े सात हो रहे होंगे, वो चार पाँच का टाइम था जब मैं कपड़े वो कर रही थी। तो ये पढ़ाई, बच्चे पढ़ाई कर रहे थे, पढ़ते पढ़ते हाथ में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, तो ये दिखाने आ गया कि क्या मम्मा मेरे हाथ में लग गई। तो बस पढ़ने के, पढ़ने का एक बहाना चाहिए बच्चों को। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ आलू, सूखे आलू बना रही हूँ। सूखे आलू मतलब किस लिए बना रही हूँ वो मैं आगे आप बताऊँगी। तो मैं बनाने वाली हूँ डोसा। डोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ना पहले तो मैं सोच रही थी कि बैटर वैसा बना लूँ, फिर मेरे मेरे को ये याद आया कि मैं रेडीमेड वाला बैटर का लेकर आई थी, तो मैंने इसको ही बनाऊंगी। तो इसमें सीधा सीधा लिखा होता है कि जितना बैटर लेना है, जितना बैटर बनाना है उतना ही पानी यूज़ करते हैं और उसका आधा दही यूज़ करते हैं, खट्टी दही। तो पहले तो मैंने थोड़ा बनाया था, फिर उसके बाद में मैंने ये पूरा ही बना दिया। मतलब हो गया था और ये बनाने में भी इजी था मतलब ज़्यादा फैलारा नहीं रहा इससे तो जल्दी इंस्टेंटली फटाफट से बन जाते हैं। आलू भून लो और सांभर बना लो, क्योंकि इसमें बहुत सारा काम हो जाता है जब डोसा बनाते हैं तो। तो इसलिए तो यहाँ पर जो है, जो जो भी उसमें लिखा वैसे तो इसमें लिखा होता है, मैं कुछ स्पेशल तो नहीं हूँ, बट जो भी लिखा होता है उसी के हिसाब से मैंने ये सब लिया। पहले मैंने कम लिया था बैटर, फिर मैंने सारा ही बैटर मिक्स कर लिया था कि नहीं, सारा ही यूज़ कर लेती हूँ। क्योंकि मैंने इसमें पढ़ा देखा तो दस बन पाते हैं, चार से पाँच लोगों के लिए होता है। तो बच्चे, दोनों बच्चे और हस्बैंड मतलब मेरे हस्बैंड और मैं, उसके हिसाब से हम चार जने हैं तो उस हिसाब से मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत बच जाएगा तो मैं कल यूज़ कर लूँगी। तो ये अभी सारा बैटर मैंने यूज़ कर लूँगी, मैं सारा ही बैटर यूज़ कर लिया था और खट्टी दही को मिक्स करके मैं बनाऊँगी और अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी और मिक्स करके दस मिनट के लिए मैं रख, ढक कर रख दूँगी ताकि इसमें थोड़ा सा खमीर उठ जाए, क्योंकि खमीर से ही थोड़े अच्छे अच्छे डोसे बन पाते हैं। तो डोसे बनाने के लिए बैटर परफेक्टली होना चाहिए इस तरह का। तो मैं ढक के रख दूँगी अभी थोड़ी देर के लिए। और अभी मैं यहाँ डोसा बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने तवे को ना थोड़ा सा गर्म करके फिर ठंडा करते हैं ना, पानी डालकर थोड़ा सा ठंडा करना होता है तो वो कर लूँगी। उसके बाद मैं इस बैटर को फैला दूँगी। पहला बैटर, पहला जो बनाया ना मैंने, वो थोड़ा बेकार सा बना था मतलब अच्छे से नहीं बन पाया था पहला और दूसरा। उसके बाद जो बनाए थे ना, वो फटाफट फटाफट बनते चले गए और एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बढ़िया वाले बन गए थे, क्योंकि हस्बैंड को बहुत पसंद आए और सबको बहुत अच्छे लगे थे। बच्चों ने भी, बच्चों ने भी खा लिए थे, दोनों ने, बच्चे भी पसंद कर रहे थे। तो आज के आज के हमारे डिनर में ना, संडे का डिनर यही था कि हम लोग डोसा बनाएंगे, तो हमने डोसा बनाया और सांभर मैंने बना के रख लिया। सांभर की अगर रेसिपी आपको चाहिए या मैं किस तरह बनाती हूँ, वैसे तो मैं कुछ स्पेशली नहीं बनाती हूँ, सारी सब्जियों को मिक्स करके बना देती हूँ और मसाला घर का यूज़ करती हूँ, घर पर बनाया हुआ मसाला मैं यूज़ करती हूँ, ना कि मार्केट का। तो यहाँ पर डोसा बैटर मैंने पहला वाला फैलाया तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मैं नहीं बना पाऊँगी, क्योंकि एम टी आर मतलब पैकेट मुझे ऐसा लग रहा था कहीं ऐसा तो नहीं मैंने एक्सपायर रख दिया होगा, लेकिन एक्सपायर तो नहीं था, बट मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं नहीं बना पाऊँगी, मुझसे नहीं होगा, क्योंकि कई बार ऐसा मैंने ट्राई किया कि मैं डोसा बनाऊँ डोसा बनाऊँ और जब भी मैं ट्राई करती थी तो मेरा ना नहीं बनता था। तो मैंने तभी डिसाइड किया था कि मैं इन, मतलब इंस्टेंट जो बनाते हैं उसको लेकर आऊँगी, तब बना के देखूँगी। तो मैंने मतलब हो गया, मतलब बन गए। एक पहला, दूसरा, एक दो थोड़े से स्टार्टिंग के दो ख़राब निकले थे, उसके बाद परफेक्टली बन गए थे, बहुत सारे बना दिए मैंने। तो फिर तो सारा ही बैटर यूज़ हो गया और क्रिस्पी क्रिस्पी एकदम परफेक्टली। फिर मुझे समझ में भी नहीं आ रहा था कि किस तरह इनको बनाया जाएगा। तो इनको थोड़ा सा गैस स्लो करके रखना पड़ता है थोड़ी देर के लिए, और और ये खुद ही अपने आप से ही छूटने लगते हैं। जब देर तक स्लो गैस पर छोड़ दो ना तो ये साइड में, साइड छोड़ने लगते हैं और अपने आप से ही अलग होने लगता है तवे से। तो ये समझो हो गया। पहले मैंने खुद ही छुटाने की कोशिश कर रही थी, ये छूट क्यों नहीं रहा, मुझे लग रहा था कि शायद मैंने गलत कर दिया, बट फिर मुझे बनाते बनाते ही ये चीज़ें समझ में आई और फिर मैं समझ गई कि ये थोड़ी देर गैस पर सिकते रहना चाहिए तो अपने आप से ही साइड छोड़ देगा, ये नहीं कि हम अपने तरफ से छुड़ा रहे हैं। देखो यहाँ पर ना मैं ज़बरदस्ती छुड़ा रही थी, जब दूसरी दू, दूसरा भी बन गया, एक एक मैंने बना लिया था जो मेरे आगे की तरफ ही रखा है, थोड़ा सा बिगड़ गया था वो, और दूसरा जब मैंने बनाया तो फिर मेरे को समझ में आ गया कि इसका मतलब इसको थोड़ी देर तक लो गैस पर छोड़ के रखना है, तभी क्रिस्पी बनेगा और अच्छे से सिक जाएगा। तो यहाँ पर मेरा मतलब डोसा सिक गया, क्योंकि बच्चे ज़्यादा सांभर के साथ नहीं खाते हैं, तो इसलिए मैं दोनों साइड से ऐसे अच्छे करके अच्छे से दबा कर सेक रही हूँ ताकि आलू के साथ खा लें। कम खाते हैं सांभर, खाते तो हैं कम खाते हैं। तो यहाँ पर मेरा डोसा तैयार है, आप लोग भी आ जाइए। और बच्चों को मैंने बुला लिया कि अपनी प्लेट निकालो, चलो खाओ। कुछ काम मैं बच्चों से करवाती हूँ, तो आप लोग भी आ जाइए और खा लीजिए। और मैं दिखा रही थी यहाँ पर ना लेयर आराम से अलग हो रही थी, क्रिस्पी थी, थोड़ा सा सॉफ्ट, मैंने थोड़ा सा सॉफ्ट बनाया था क्योंकि बच्चे ज़्यादा क्रिस्पी नहीं खाते। तो आज का वीडियो इतना ही, कल मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।